हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। आज के हमारे इस बिग ब्रेकिंग न्यूज़ के एपिसोड में हम Rewa मध्य प्रदेश में जो सोलर प्लांट इनॉग्रेट किया है प्रधानमंत्री मोदी ने, उसके बारे में बात करेंगे, राइट। तो फ्राइडे को, अ, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एशिया का लार्जेस्ट solarpowerplant इनॉग्रेट किया मध्य प्रदेश के Rewa डिस्ट्रिक्ट में। 750 मेगावाट का ये ultra mega solarpowerplant है, spread over almost 1600 acres of land, right. तीन सोलर जनरेटिंग यूनिट है यहाँ पे 250 मेगावाट के इंटू 3, जो 750 मेगावाट बन जाता है। लोकेटेड ऑन 500 हेक्टेयर प्लॉट, जो कि एक टो-, टोटल 1500 हेक्टेयर का जो सोलर पार्क है उसका 1/3 एरिया में फैला हुआ है, राइट। तो ये कुछ डिटेल्स हैं, कुछ डायमेंशंस हैं। One of the largest single site solarpowerplant है ये इंडिया और वर्ल्ड में। तो लार्जेस्ट है कि वन ऑफ द लार्जेस्ट है, क्या कहानी क्या है, इसको लेके बड़ी डिबेट हुई, चर्चा हुई। तो देखते हैं। बड़ा है, बहुत बड़ा है, बट दुनिया में या एशिया में या इंडिया में सबसे बड़ा नहीं है। इंडिया में जो सबसे बड़ा है वो भादला सोलर पार्क है जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में, राजस्थान में, जो कि 2245 मेगावाट का है, राइट। देन इसके बाद जो आता है वो है पावागढ़ सोलर पार्क या शक्ति स्थल सोलर पावर प्रोजेक्ट जिसको कहते हैं, तुमकुर डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में, जो 2050 मेगावाट का है कर्नाटका में। तो ये नंबर 1 पे है, ये नंबर 2 पे है, राइट। देन ये जो 750 मेगावाट वाला जो पावर प्लांट है, इसके ऊपर और भी कई पावर प्लांट्स हैं after these number 1 and number 2, right. तो बड़ा है, बहुत बड़ा पावर प्लांट है, solarpowerplant है, लेकिन सबसे बड़ा power plant solarpowerplant नहीं है, वो इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन है क्योंकि ये आपके 1 एंड 2 हैं, right. Bhadla solar park 2250 megawatt Jodhpur district Rajasthan में, और शक्ति स्थल पावर, पावर प्रोजेक्ट जो कि, अ, कर्नाटका में तुमकुर डिस्ट्रिक्ट में है, राइट। अब देन इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि न्यूज़ में ये है। Rewa ultra mega solar limited जो कॉरपोरेशन है उसने ये सोलर पार्क डेवलप किया है, और ये जो कंपनी है ये मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम जो है, इनका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो है, इलेक्ट्रिसिटी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो है उसका, और solar energy corporation of India जो कि एक सेंट्रल, अ, पीएसयू है, इन दोनों का एक जॉइंट वेंचर है, right. Rewa ultra mega solar limited Madhya Pradesh की जो एजेंसी है ऊर्जा विकास निगम है, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट का पीएसयू है solarpower के लिए, solarenergy corporation of India, right. इन दोनों का ये जॉइंट वेंचर है जिसने ये सोलर पार्क डेवलप किया है Rewa पे। Then यहाँ पे जो बिडिंग हुई है वो रिवर्स ऑक्शन तरीके से हुई है। क्या है इसके बारे में चर्चा करेंगे। और तीन कंपनीज को इसका कॉन्ट्रैक्ट गया है, Mahindra renewables private limited, ACME Jaipur solar power private limited और Arinsun clean energy private limited. तो 250 मेगावाट के तीन प्लांट्स हैं, हमने दे पढ़े थे अभी, और तीन कंपनीज को इसका कॉन्ट्रैक्ट गया है, राइट। इंडिया में आ, किसी प्रोजेक्ट के लिए पहली बार ये रिवर्स ऑक्शन वाला कॉन्सेप्ट ट्राई किया गया और सबसे पहली बार ऐसा हो रहा है कि मध्य प्रदेश स्टेट के बाहर एक इंस्टीट्यूशनल कस्टमर को यहाँ से पावर सप्लाई की जाएगी, right. Delhi metro rail corporation जो है, डीएमआरसी जो है, दिल्ली मेट्रो जो है, दिल्ली मेट्रो को लगभग 24% पावर सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट है from this solarpowerplant at Rewa. और बाकी जो 76% इलेक्ट्रिसिटी है वो मध्य प्रदेश पावर मैनेजमेंट कंपनी को जाएगी जो आगे सप्लाई करेगी, राइट। तो मध्य प्रदेश के बाहर भी इस सोलर प्लांट से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करी जाएगी। अब रिवर्स ऑक्शन की क्या कहानी है? तो ऑक्शन क्या होता है, एक वहाँ पे सेलर है, एक बायर है, राइट। जो बायर है वो बिड लगा रहा है और उसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो उसको आउटबिड करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। तो there are multiple buyers who are trying to bid. इसमें क्या है, रिवर्स ऑक्शन में क्या है, जो सेलर्स हैं वो non negotiable price bid submit करते हैं और इन सेलर्स की बिड में से जो लोएस्ट बिड होती है वो सिलेक्ट की जाती है, राइट। तो क्यों होता है ये प्रोसेस? एक तो ये कि कॉम्पिटिटिव मार्केट जो है वो प्राइस डिटरमिन करे कि जो सबसे सस्ते दाम पे दे सकता है उसको ही कॉन्ट्रैक्ट मिलना चाहिए, राइट, कि कॉम्पिटिटिव मार्केट बनी रहे। दूसरी चीज, अगर एजेंसी तय करेगी कि किस रेट पे सप्लाई करना है तो there could be a chance of over payment, right, कि मान लो तीन रुपए बिड हो, तीन रुपए देने को मैं तैयार हो जाऊँ और जो सेलर है वो ढाई रुपए में देने को ही तैयार हो तो मैं फिफ्टी पैसे एक्स्ट्रा क्यों दूँ, राइट। तो ये ओवर पेमेंट के आ, से बचने के लिए ये यूज़ की जाती है टेक्निक। कॉम्पिटिटिव मार्केट रहती है इस चीज़ से। तो ये रिवर्स ऑक्शन वाली चीज़ इस बारी अडॉप्ट करी गई है एंड एज ऑफ नाउ अगर हम प्राइमा फेसी देखें तो सक्सेसफुल रही है, क्योंकि जो, अ, बिडिंग प्राइस है वो लोएस्ट आ गया है solarpower का इंडिया में एवर, राइट। तो सो फार सो गुड। देन जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है लगभग अराउंड 4000 करोड़ है, जिसमें से 440 मिलियन डॉलर्स का जो लोन है, 2800 करोड़ इन, अ, इंडियन करेंसी के बराबर का जो लोन है वो इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन से आया है, जो कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप की एक कंपनी है, राइट। देन 138 करोड़ का जो असिस्टेंस है वो सेंटर ने प्रोवाइड किया है इस प्रोजेक्ट के लिए। देन इंटरस्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम जो है वो power grid corporation of India ने डेवलप किया है इस प्रोजेक्ट के लिए। पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जिसको द वर्ल्ड बैंक और clean technology fund in India से फंडिंग मिली है, राइट। हाफ अ परसेंट पे ये लोन होता है 40 साल के लिए, तो बहुत ही सुपर अट्रैक्टिव टर्म्स पे लोन मिला है इस प्रोजेक्ट के लिए। देन एनवायरनमेंट की तरफ क्या कंट्रीब्यूशन रहेगी, तो ऐसा कहा जा रहा है कि जिस स्केल पे ये प्लांट ऑपरेट करेगा, हमारे देश की एनुअल जो कार्बन, अ, एमिशन रिडक्शन होगी, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन रिडक्शन होगी, वो 15 लाख टन के बराबर होगी, which is a very very substantial amount of reduction on the part of India. साथ ही साथ ये जो 750 मेगावाट का जो प्लांट लग रहा है, this will help us meet our target of 175 gigawatt of renewableenergy capacity जो इंडिया ने प्रण लिया है कि मैं डेवलप करूंगा बाय द ईयर 2022, राइट। दिसंबर 31 2022 तक इंडिया ने प्रण लिया है कि वो डेवलप करेगा 175 गीगावाट की renewableenergy कैपेसिटी, जिसमें से 100 गीगावाट सोलर होगा, 60 गीगावाट विंड होगा, 10 गीगावाट बायोमास होगा और 5 गीगावाट स्मॉल हाइड्रो प्रोजेक्ट से पैदा होगी ये बिजली, राइट। ये जो 175 गीगावाट का टारगेट है ये एक इंटरिम टारगेट है ऑफ 275 गीगावाट जो इंडिया अचीव करना चाहता है बाय द ईयर 2027, राइट। तो 2027 का जो प्लान है, जो विजन है, जो मिशन है, उसका ये एक इंटरिम टारगेट है 175 गीगावाट, राइट। देन सिग्निफिकेंस क्या है इस प्रोजेक्ट का? कई सारी चीजें इसकी, अ, सराहनाजनक है। सबसे पहले तो पेमेंट सिक्योरिटी मैकेनिज्म एक इंट्रोड्यूस किया है। तो ये क्या है? डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज तो डिस्ट्रीब्यूट कर देती हैं बिजली, लेकिन जो जनरेटिंग कंपनीज हैं उनको भरपाई नहीं हो पाती है पैसे की और वो हमेशा ही घाटे में चल रही होती हैं। तो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उन्होंने एक लेटर ऑफ क्रेडिट ऑफर किया है जनरेटिंग फर्म्स के लिए एक अश्योरेंस है कि हम आपको पैसा देंगे, राइट। जनरेटिंग फर्म्स इस लेटर ऑफ क्रेडिट को इन कैश करा सकती हैं लेटर ऑन। ये बैंक गारंटीज एक तरीके से होती हैं कि आपको आपका पैसा दिया जाएगा। देन पहला सोलर प्रोजेक्ट है ये देश का जिसने ग्रिड पैरिटी बैरियर को तोड़ा है। तो ग्रिड पैरिटी बैरियर क्या होत-, होता है कि जिस दाम पे ग्रिड से ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है उस दाम से भी लोअर इसका दाम है। तो first solar project in India to break the grid parity barrier. Then Modi ji ने इसको इनॉग्रेट करते हुए कहा कि ये one world one sun one grid idea का एक पार्ट है, उसकी फुलफिलमेंट की तरफ एक छोटा सा स्टेप है। ये जो मंत्रा है one world one sun one grid का, ये मोदी जी ने second global renewableenergy investor meeting जो हुई थी इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन की, और पहली असेंबली थी वो इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, उसकी एक सॉर्ट ऑफ कॉन्फ्रेंस पे ये, अ, अपना मंत्रा पेश किया था लोगों के सामने। देन फ्यूचर क्या है, उड़ीसा जो है वो टारगेट कर रहा है कि अपनी कैपेसिटी को 1500 मेगावाट तक ले जाए। पंजाब टारगेट कर रहा है पीएम कुसुम स्कीम, जिसमें 10 गीगावाट की एक स्कीम है कि जितने भी पंप्स हैं, अ, पानी, अ, पुल अप करने के लिए पंजाब में, जो बहुत ही ज़्यादा सब्सिडाइज इलेक्ट्रिसिटी जिसके लिए फार्मर्स को दी जाती है, उसको रिप्लेस करके सोलराइज्ड एग्रीकल्चरल पंप्स देना, ताकि स्टेट एक्सचेकर को फायदा हो सके, किसानों को फायदा हो सके, राइट। देन इंडियन रेलवेज भी जो है वो भी solarpowerplant स्टैब्लिश करना चाहता है वेकेंट लैंड पे, ताकि जो रेल नेटवर्क है वो नेट जीरो कार्बन एमिशन हो जाए by the year 2030। And towards this end उन्होंने रेलवेज ने रायबरेली में, बीना MP में, भिलाई छत्तीसगढ़ और दीवाना हरियाणा में प्रोजेक्ट्स शुरू कर दिए हैं। जो बीना MP का जो प्र-, प्लांट है वो तो ऑलमोस्ट एक हफ्ते में ऑपरेशनल भी हो जाएगा। ये फ्यूचर है, लेकिन कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस सबसे बड़ा तो द चाइना फैक्टर क्या है, majority of photovoltaic solar panels जो है इंडिया में, along with other equipment which is used for, uh, solar power plants, वो चाइना से आता है। पिछले साल हमने लगभग 70,000 करोड़ का सामान इंपोर्ट किया पावर सेक्टर ने, and majority of this stuff was imported from China. अब गालवान क्लैशेस के बाद इंडिया ने ड्यूटी बढ़ा दी है कि सोलर सेल्स जो चाइना से आएंगे उन पे 15% एडिशनल ड्यूटी लगा दी गई है और अगले साल से ये 40% तक हो जाएगी। तो ये दिस साउंड्स ट्रबल, ऑल्दो ये क्लॉज डिस्कस किया जा रहा है कि ऑलरेडी जो कंपनीज हैं जो पावर परचेज अग्रीमेंट्स साइन कर चुकी हैं स्टेट्स के साथ, उनको एग्जेम्प्ट करने के लिए भी ये प्रोविजन कंसिडर किए जा रहे हैं, राइट। देन गवर्नमेंट चाहती है कि आ, ऐसी कंपनीज जो चाइना से इक्विपमेंट इंपोर्ट करते हैं उनको उनकी जो फंडिंग है उन वो थोड़ी लिमिट करी जाए, राइट। तो बेसिकली चाइना से इंपोर्ट करने वाली कंपनीज को थोड़ा सा रोका जाए। पावर मिनिस्ट्री की एक रिपोर्ट है जो ये कहती है कि लगभग पांच ऐसे क्रिटिकल आइटम्स हैं जो हम अभी लोकली प्रोड्यूस नहीं करते, जो हमें चाइना से लेने पड़ेंगे, बाकी सब लोकली अवेलेबल हैं, लेकिन फिर भी हम उनको लोकली प्रोक्योर नहीं करते हैं क्योंकि चाइना जिस दाम पे हमें देता है हम उस दाम को बीट नहीं कर सकते या मैच नहीं कर सकते। तो when you taking up such a big project, जो भी इसको फाइनेंस कर रहा है उसको अपनी कॉस्ट सब कम से कम रखने का इंसेंटिव तो होता ही होता है, राइट। Then 80% से ज़्यादा हमारे जो सोलर सेल्स और मॉड्यूल्स हैं वो चाइना से इंपोर्ट होते हैं। इन दी करंट सिचुएशन हमारे पास जो ऑल्टरनेटिव्स हैं वो वियतनाम और ताइवान निकल के आ रहे हैं, बट किस तरफ गाड़ी मुड़ेगी ये वक्त ही बताएगा, राइट। अब एजेंडा ये है कि आपने चाइना को बीट करना है, चाइना को मैच करना है। तो चाइना ना ही renewableenergy जनरेशन में सबसे आगे है, बल्कि सोलर पैनल्स प्रोड्यूस करने वाला, मैन्युफैक्चर करने वाला में भी सबसे आगे है और कंप्लीट वर्टिकल इंटीग्रेशन कर चुका है। मतलब जो पूरी सप्लाई चेन है, right from start to finish solar power generation की, सारे के सारे स्टेप्स पे जो भी चीज़ें उसे चाहिए होती हैं, प्रोक्योरमेंट से लेके मैन्युफैक्चरिंग तक, राइट, सारी की सारी चीज़ें चाइना इन हाउस कर रहा है और सब में उसकी महारत है। इंडिया को अगर उसको मैच करना है तो कंप्लीट वर्टिकल इंटीग्रेशन हमें भी चाहिए अपने पूरे के पूरे प्रोसेस में। कैसे होगी? लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना पड़ेगा, इंसेंटिव्स देने पड़ेंगे लोगों को कि इस काम को टेकअप करें, और आर एंड डी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा ताकि जो चीज़ें आज हम नहीं बना पा रहे हैं लोकली वो भी हम बना पाएं, ताकि प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो सपना है आत्मनिर्भर भारत का, ये पूरा कर पाएं, राइट। तो ये सारे कदम हैं जो उठाने ज़रूरी हैं। तो ये था Rewa के solarpowerplant का एक छोटा सा डिस्कशन। ख़त्म करने से पहले आपको बता दें कि जो हमारा सेकंड बैच है पीसीएम upsc2021 के लिए, राइट, उसके सारे के सारे कोर्सेज ऑनगोइंग हैं, लाइव हैं, एनरोलमेंट्स ओपन हैं, जो कि कुछ ही दिन तक चलेंगी, उसके बाद क्लोज कर दी जाएंगी। तो generalstudies, essay, political science, sociology, सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप कोर्सेज डॉट Sleepy.Classes पे जा सकते हैं या W W dot Sleepy.Classes dot com पे जा सकते हैं और आपको वहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, राइट। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अ, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीक, अ, अपने एक ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए thank you and keep watching.